नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pabbly Hindi में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है create GitHub issues from new items in Notion database. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही अमेजिंग ऑटोमेशन सीखेंगे notion और GitHub के बीच में कि जब भी Notion database की टेबल में आप कोई न्यू आइटम ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस आइटम के बेसिस पे आप इशू क्रिएट कर सकते हैं GitHub में। मतलब आपको ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। तो दोस्तों ये ऑटोमेशन आप कैसे बना सकते हैं? ये ऑटोमेशन आप बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको Notion को कनेक्ट करना है GitHub के साथ। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं कॉन्सेप्ट, ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है Notion, एक्शन स्टेप में आप लेंगे GitHub और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। और मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी स्क्रीन पे। आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है जिससे आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। सबसे पहले आपको इधर पर GitHub का अकाउंट लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में, और यहाँ पर आपको Notion database का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में। और इधर पर आपको एक टेबल क्रिएट कर लेना है जिसमें आप इश्यूज़ की डिटेल्स ऐड करेंगे। जो भी इशू आप क्रिएट करना चाहते हैं GitHub में उसकी डिटेल्स आप ऐड करेंगे। तो उसके लिए आपको इधर पर एक डेटाबेस में टेबल क्रिएट कर लेना है Notion में। ओके, तो इधर मैंने एक डेटाबेस क्रिएट कर लिया GitHub issues नाम का, और यहाँ पर मैंने टेबल भी क्रिएट कर ली है। इसमें मैं इशू टाइटल, इशू डिस्क्रिप्शन और लेबल डालूंगा। ओके, और हम चाहते हैं जैसे ही मैं इधर पर Notion database की टेबल में कोई न्यू आइटम ऐड करूं तो ऑटोमेटिकली उसके बेसिस पे GitHub में एक न्यू इशू क्रिएट हो जाए, इशू जनरेट हो जाए ऑटोमेटिकली। ठीक है, तो जो टारगेट पर्सन है जिसको ये इशू सॉल्व करना है वो उस पर काम कर सकता है। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली पूरा प्रोसेस होगा। मतलब आपको मैनुअली ये चीज़ नहीं करना कि आप मैनुअली इशू क्रिएट कर रहे हैं GitHub में और फिर वो बंदा सॉल्व करे। ये आप पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं। मतलब आपको इधर पर सिर्फ आइटम ऐड करना है Notion database की टेबल में और ऑटोमेटिकली इशू क्रिएट होते जाएंगे GitHub में। ठीक है, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस बिना किसी देरी के। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों ये है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। आप भी इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. तो दोस्तों Pabbly Connect एक बहुत ही अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं और अपने टास्क को ऑटोमेट कर सकते हैं। तो Pabbly Connect की मदद से ही हम Notion और GitHub के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड कर रहे हैं, एक ऑटोमेशन बना रहे हैं। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूजर हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूजर हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow.
तो दोस्तों बेसिकली आपको इधर पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पर क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ create GitHub issues from new items in Notion database. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके अकॉर्डिंग जो भी नाम रखना चाहते हैं आपकी वर्कफ्लो का वो आप इधर पर रख सकते हैं। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वर्कफ्लो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। अब इधर पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जिस पर हमारा पूरा ऑटोमेशन वर्क करता है। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन्स, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर आपके ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है, एक्शन में आप वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करेंगे जो आप करवाना चाहते हैं आपकी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले आप ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे तो यहाँ पर आपको चूज़ ऐप में चूज़ करना है notion, ठीक है, क्योंकि notion डेटाबेस में हम कोई आइटम ऐड करेंगे जब भी हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। इधर पर मैं चूज़ करता हूँ notion और ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है new database item. Triggers when a new item is created in a database. तो जब भी कोई न्यू आइटम ऐड करेंगे, हम क्रिएट करेंगे हमारे notion डेटाबेस की टेबल में, जब हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। ओके, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं कनेक्ट वाली बटन पे। तो इधर पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, जो बोल रहा है connect notion अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो notion का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव कनेक्शन शो होते हैं। और अगर आप इधर पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद notion और यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है Pabbly Connect is requesting access to Ashi Rai's Notion. तो बेसिकली आपको इधर पर जो notion का अकाउंट है उसके लिए आपको इधर पर एक्सेस देना है Pabbly Connect को। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट पेजेस पे क्लिक करेंगे, इधर से आप पर्टिकुलर पेज चूज़ कर सकते हैं जिस पर्टिकुलर पेज का आपको इधर पर एक्सेस देना है। और अगर आप इधर पर सारे पेजेस का एक्सेस देना चाहते हैं तो आप वो भी इधर पर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपको इधर पर क्लिक करना है अलाउ एक्सेस वाली बटन पे और आपका जो notion का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब इधर पर लिखा है एट आवर्स, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब हर आठ घंटे में Pabbly Connect चेक करेगा कि कोई न्यू आइटम ऐड हुआ है notion डेटाबेस की टेबल में या नहीं, और इन केस अगर कोई न्यू आइटम ऐड हुआ है तो ऑटोमेटिकली उसका रिस्पॉन्स यहाँ पर कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। ओके, अब इधर पर आप डेटाबेस आईडी चूज़ कर लेंगे, मतलब पर्टिकुलर डेटाबेस आपको इधर पर चूज़ करना है जिस पर्टिकुलर डेटाबेस की टेबल में आप आइटम ऐड करेंगे तो जब आपका वर्कफ्लो ट्रिगर होगा, इधर पर रेस्पॉन्स रिसीव होगा, तो वो पर्टिकुलर डेटाबेस आपको इधर पर चूज़ करना है। तो इधर पर मैं इस पर्टिकुलर डेटाबेस में काम कर रहा हूँ जिसका नाम है GitHub Issues. तो इधर पर मैं इस पर्टिकुलर डेटाबेस आईडी को चूज़ कर लेता हूँ ड्रॉप डाउन से, जिसका नाम है GitHub Issues, ठीक है। अब इधर पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे, तो जो भी लेटेस्ट आइटम होगा हमारे डेटाबेस की टेबल में उसका रेस्पॉन्स यहाँ पर कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। तो इधर पर कुछ भी ऐड नहीं है, कोई भी आइटम हमने इधर पर ऐड करके नहीं रखा है, तो यहाँ पर हम पहले एक आइटम ऐड करते हैं, ठीक है। तो इधर पर मैं इशू टाइटल देता हूँ, for example website page issue, ठीक है। और इशू डिस्क्रिप्शन हम इधर पर ऐड कर देते हैं, for example landing page is not loading, okay. और लेबल यहाँ पर मैं रख देता हूँ फॉर एग्जाम्पल बग, मेरे को ऐसा लगता है दिस इज़ अ बग, तो यहाँ पर मैं बग रख रहा हूँ, ओके। अब हम चलते हैं Pabbly Connect में और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर कंटेंट में शो रहा है बग जो हमने लेबल ऐड करा है। उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं जो टाइटल है इशू का वो यहाँ पर मिल गया है, वेबसाइट पेज इशू, ठीक है। और इसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन भी मिल गया है, landing page is not loading, okay. और इधर पर आप कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि क्रिएटेड टाइम, कब हमने आइटम ऐड करा है Notion database की टेबल में, वो इधर पर डेट एंड टाइम यहाँ पर शो रहा है। और उसके बाद आप इधर पर कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने Notion database की टेबल में एक न्यू आइटम ऐड करा, उसका रेस्पॉन्स हमने इधर पर कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको ये सेम आइटम को जो हमने इधर पर ऐड करा है, मतलब issue title, issue description, label हमने इधर पर ऐड करा है, इसके बेसिस पे हम एक इशू क्रिएट करना चाहते हैं GitHub में। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज ऐप में आपको इधर पर चूज करना है GitHub। तो यहाँ पर मैं चूज़ करता हूँ GitHub और एक्शन इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है create an issue, okay. Connect पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, तो बोल रहा है connect GitHub अकाउंट। तो बेसिकली आपको इधर पर जो GitHub का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आप इधर पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ, तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद GitHub। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, जिसमें आपको इधर पर Pabbly Connect को एक्सेस देना है आपके GitHub अकाउंट का। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ ऑथराइज Pabbly पे, ओके। और आपका जो GitHub का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट, ठीक है। इधर पर आपको जो GitHub का अकाउंट है और Notion का अकाउंट है उसको पहले ही लॉगिन करके रखना है आपके ब्राउजर में, जिसकी मदद से आपको इधर पर कनेक्शन बिल्ड करने में ईजी हो, ओके। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, owner, repo, label, title, body, assignee. तो इधर पर आपको सबसे पहले ओनर चूज़ करना है अकाउंट का, तो यहाँ पर हम ओनर चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद आपको इधर पर रेपोजिटरी चूज़ करना है, तो इधर पर मैं ये वाला रेपो चूज़ कर लेता हूँ। और उसके बाद इधर पर आप लेबल चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि bug, documentation, duplicate, enhancement etcetera, ठीक है। तो इधर पर आप क्या कर सकते हैं, अगर आप इधर से ड्रॉप डाउन से चूज़ करते हैं बग, तो जो भी इधर पर इशू क्रिएट होगा GitHub में तो हमेशा लेबल में बग आएगा, क्योंकि वो चीज़ आप इधर पर सिलेक्ट कर रहे हैं ड्रॉप डाउन से, ठीक है। और अगर आप डेटा मैप कर देते हैं, मतलब अगर आप प्रीवियस स्टेप से इधर पर लेबल मैप कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली लेबल हमेशा चेंज होती जाएगी जो भी आइटम आप इधर पर ऐड करेंगे लेबल में। ओके, तो इधर पर हम मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे। टाइटल बॉडी में भी हम इधर पर डेटा मैप करेंगे। अगर हम इधर पर मैनुअली टाइप कर देंगे तो हमेशा वो ही इशू क्रिएट होगा, ठीक है। तो इधर पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेबल के लिए मैप बटन ऑन करते हैं, इसको हम इधर से हटाते हैं और यहाँ पर हम प्रीवियस स्टेप से लेबल मैप कर देते हैं जो कि है बग। तो ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी, मतलब प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करा, इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू रेस्पॉन्स आपको रिसीव होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रेस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इधर पर जाएगा, ये वैल्यू चेंज हो जाएगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप कर देंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। ओके, इसी तरह हम इधर पर टाइटल मैप कर देते हैं। तो इशू का जो टाइटल है वो क्या है, वो है वेबसाइट पेज इशू, ठीक है। और बॉडी क्या है, बॉडी हम इधर से मैप कर देते हैं, मतलब जो इशू का डिस्क्रिप्शन है वो है landing page is not loading. Okay, और उसके बाद आप इधर पर असाइनी भी सिलेक्ट कर लेंगे, तो इधर पर मैं असाइनी ही रख रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको इधर पर डेटा मैप करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको आईडी शो हो रही है। उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं टाइटल वेबसाइट पेज इशू, ठीक है। उसके बाद यूज़र लॉगिन यहाँ पर शो रहा है, यूज़र आईडी इधर पर शो हो रही है। और उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं कुछ अदर डिटेल्स, जैसे कि डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ गया है, something is not working, okay, जो कि स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पर शो हो रहा है। और उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं जो हमने ऊपर मैप करी डिटेल्स उसके बेसिस पे यहाँ पर बॉडी भी शो हो रही है इशू की, landing page is not loading. Okay, तो ये हमने इधर पर इशू क्रिएट कर लिया GitHub में। आइए चेक करते हैं GitHub में। इधर पर मैं करता हूँ रिफ्रेश और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं एक न्यू इशू यहाँ पर क्रिएट हो गया जिसका नाम है वेबसाइट पेज इशू। और इधर पर आप अदर डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि landing page is not loading, ठीक है। इधर पर जो डिस्क्रिप्शन था इशू का वो इधर पर आ गया है, है ना। और इधर पर लेबल में शो रहा है बग। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिकली यहाँ पर इशू क्रिएट होता जाएगा जब भी कोई न्यू आइटम आप ऐड करेंगे Notion डेटाबेस की टेबल में। ओके, तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। कुछ इस तरीके से आप Notion और GitHub को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से कि जब भी आप न्यू आइटम ऐड करें इशू से रिलेटेड Notion डेटाबेस की टेबल में, तो ऑटोमेटिकली उसके बेसिस पे एक इशू क्रिएट हो जाएगा GitHub में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेशन वर्क करने वाला है। अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।